गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसा कि हम एक्सरसाइज 2.1 कर रहे हैं इसका क्वेश्चन नंबर वन इसके हमने सात पार्ट कर लिए हैं। आज हम इसका एट्थ पार्ट करेंगे। एट्थ पार्ट है आपका 1.6 इक्वल टू वाई अपॉन 1.5 अब आपने इसमें किसकी वैल्यू निकालनी है? Y की वैल्यू निकालनी है, ठीक है? 1.6 अब 1.5 क्या कर रहा है y को? डिवाइड कर रहा है, ठीक है? राइट हैंड साइड है, जब हम इसको लेफ़्ट हैंड साइड लेके जाएँगे, डिवाइड कर रहा है तो ये क्या कर लेगा, इस तरफ़ जाके मल्टीप्लाई करेगा। 1.6 मल्टीप्लाई 1.5 ठीक है, इक्वल टू वाई वाई। अब 1.6 और वन पॉइंट फाइव के साथ मल्टीप्लाई किया, आपका आंसर आया 2.40। मल्टीप्लिकेशन आपको आती होगी करने, पॉइंट को कैसे मल्टीप्लाई किया जाता है, देखो क्या लिखा है आपका 1.6 मल्टीप्लाई 1.5, ठीक है। तो आपने पॉइंट को यहाँ पर छोड़ देना है, आपने किसको मल्टीप्लाई करना है, 16 को 15 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, 16 मल्टीप्लाई 15, ठीक है। 16 five are eighty multiply sixteen one are sixty, answer आ गया आपके पास 240। यहाँ पर आपने 240 लिख देना है। अब आप पॉइंट कैसे लगाओगे, तो आपने देखना है कि पॉइंट के राइट हैंड साइड में कितने डिजिट हैं, दोनों को ही काउंट करना है आपने, ठीक है। दोनों नंबर्स के डिजिट आपने काउंट करने हैं, कौन से जो पॉइंट के राइट हैंड साइड होंगे। तो इसमें पॉइंट के आगे कितने डिजिट हैं, वन, और इसमें भी पॉइंट के आगे कितने डिजिट हैं, one, one two, two digit हो गए। तो आंसर में आप पॉइंट के राइट हैंड साइड में टू डिजिट लोगे, वन टू, टू डिजिट के बाद आप पॉइंट लगा दोगे, ये आपका आंसर आ जाएगा टू पॉइंट फोर ज़ीरो, ठीक है। Y equal to two point four zero, then y equal to two point four. अगर आप ये आंसर भी लिख दे हो तब भी आपका आंसर करेक्ट है, ठीक है। अब आता है आपका नाइन्थ पार्ट। नाइन्थ पार्ट क्या है, seven x minus nine equal to sixteen. अब आपने इसमें x को फाइंड आउट करना है, ठीक है। Seven x seven x equal to sixteen sixteen. अब हम नाइन को राइट हैंड साइड में लेके जाएँगे, नाइन लेफ्ट साइड किसका है, माइनस का, राइट साइड किसका हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। ये बात आपने ध्यान में रखनी है कि जो चीज़ लेफ्ट हैंड साइड में रखी होगी वो पहले लिखनी है आपने, और जिस चीज़ को आप लेकर जा रहे हो वो चीज़ बाद में लिखी जाएगी, ठीक है। अगर इस तरफ को लेके जाते हो देन अगर यहाँ पर आपका डिजिट है तो वो पहले लिखा जाएगा, जो चीज़ आप उठा के लेके आ रहे हो वो आपने बाद में लिखनी है, ठीक है। यहाँ पर सिक्सटीन था, सिक्सटीन पहले, नाइन को आप राइट हैंड साइड लेके गए तो ये आपने सिक्सटीन के बाद लिखना है। माइनस का नाइन है, यहाँ पर ये प्लस का नाइन हो गया, ठीक है। सिक्सटीन प्लस का है तो ये प्लस का रहेगा क्योंकि इसको हम कहीं पर भी लेकर नहीं गए हैं, समझ गए।
Seven x equal to sixteen plus nine कितने हो गए? ट्वेंटी फाइव। अब एक्स, एक्स की वैल्यू निकालनी है। अब सेवन क्या कर रहा है, एक्स को मल्टीप्लाई कर रहा है, तो जो चीज़ मल्टीप्लाई करती है वो दूसरी तरफ जाके क्या हो जाती है, डिवाइड हो जाती है। Then x equal to twenty five और सेवन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव के, के साथ डिवाइड हो जाएगा। तो आंसर आपका आएगा x equal to twenty five upon seven, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourteen y minus eight equal to thirteen. अब आपने इसमें वाई को फाइंड आउट करना है, ठीक है। फोर्टीन वाई इक्वल टू, अब same thirteen thirteen minus eight को राइट हैंड साइड लेके गए, माइनस एट है, यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस का eight. Fourteen y equal to thirteen और एट को प्लस किया twenty one, then y equal to, अब वाई यहाँ पर मल्टीप्लाई कर रहा है, ट्वेंटी वन को क्या करेगा ये डिवाइड करेगा, ठीक है। तो कितना आएगा ट्वेंटी वन अपॉन फोर्टीन। अब ट्वेंटी वन और फोर्टीन दोनों ही किसके टेबल में आते हैं, सेवन के टेबल में आते हैं। Seven two are fourteen, seven three are twenty one, then y equal to three upon two, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आपने क्या करना है, लिखने तो हैं कॉपी में, लेकिन साथ साथ में आप इसकी प्रैक्टिस भी करना। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे आपको ये क्वेश्चन नहीं आएंगे। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपके दिमाग में ज़्यादा बैठेगा, ठीक है। तो जब भी आप कॉपी में क्वेश्चन सॉल्व करो तो पहले उसको लिखो, तो पहले आपने खुद सॉल्व करना है, उसके बाद कॉपी में लिखना है, ठीक है। Thank you.